मैं गुरुजी के पास माई में भी आई थी, उस टाइम मेरी कंडिशन ऐसे ही थी जैसे हम है, सुधाख हा उस टाइम में, फिर मेरा योरो बैग दू लगा हो ला था, और मोशन का पता चला था, चलता था, कंट्रोर नहीं था, तो इसकी वज़े से हमने किसी से पूछा, तो पास आई तो गुरुजी को जैसे मैंने बताया कि पहले भी मैं आई थी, आपके पास मैं वापस चली गई थी, दवाई छोड़ने का मन नहीं किया उस ट्रेंग में, और अभी आप मुझे बताओ, मुझे मेरे शरीर में बहुत ज्यादा प्रोब्लम है, आप बताईए मैं क्या करूँगा, तो बहुते पहले मन बनाओ, फिर मैं दो-तीन दिन लगा बतार आती रही, फिर गुरुजी ने मुझे डाइट बताई, नौ सितंबर को मैंने सारी दवाईया छोड़ी थी, 15-20 बोलिया लेती थी, तीम बार इंसोलीन लेती थी, मेरी शुगर साड़े सी इंसो आती थी, और उसके बाद मैंने जो गुरुजी ने डाइट बताई, ड वीडियो देखती रहती हूं, फिर उसके बाद मेरा दीरे, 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 वेट मेरा धाई महीने में 14 किलो कम हो गया, अभी मैं काफी बैटर महसूस करती हूं, अपने आप चल लेती हूं, और फुट्रोप की वज़े से मुझे फुट्रोप वाला चल डालना है क्योंकि गिरने का डर है उसमें, तो अभी मैं 70% के करीब थी, तो परालेसिस था आपको, परालेस का अटक आया था, नीचे नीचे हिस्से बे आया था, पहले लेट पैर में आया था सुग है, फिर मैं दिखाने गई, वहां ने जजी नहीं किया, क्या है, ऐसे डिटी की दवाई दे दी मुझे, फिर उसके बाद रात को 12 बजे मेरा दूसरे पैर में अटक आया था, अच्छा, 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 एक साल पहले की बात, एक साल पहले, तो अब आप दो-तीन महीने से शुरू, मतलब फॉलू कर रहे है, गुरू जी के पा 70% आप इंप्रोव करें, क्या-क्या आपने फॉलो किया, खाने पीने में बदलाव, खाने पीने में रोटी छुडवा दी, जो डाइट गुरू जी ने बताई है, वही लेरियों से अम्रूद बदाया था, और बॉयल सब्जिया और जो काड़े आए, और पेठ्छे का जू संदे पूछा था गुरू जी से कि अभी में मोशन में को डाइट लेने से हो रहा है, तो मैं मलतास का काड़ा पी हूं या ना पी हूं, गुरू जी बोलते हैं, अभी कोई जुरूर्त नहीं है, अगर आपको मोशन नॉर्मल आ रहा है, तो तीन-चार बार पे अभी भी भी मतला आप अभी भी नहीं ले रही है, अभी भी गुरू जी ने बोला, जब तक आपका यह यूरू बैक नहीं उतर जाता, तब तक आप 2-3 महीने जितने भी लगेंगे, आपको अन नहीं खाना है, अगर अन खाएंगे तो आपकी प्राण सकती, अन को पचाने में लग प्रेट भरके खाऊ, नहीं खा सकती, यह हमरूद खाती हूं, और मुली एक ही लेती हूं, जब फर्स्ट बार मैंने मुली ले थी, उस ताइम में मेरे को पेट दर्द हो था, बहुत बुरी करें, उस तरे मेरे को 15 दीन नहीं थे, मैं गुरू जी के पास आई, गुरू जी म आपके अंदर इतना मल गया तो आपको गैस बना रहा है, गैस की वज़े से आपको पेट दर्द हो रहा है, फिर उसके बाद धीरे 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 मेरे को पच्चनी शुरू होगे, मेरे को तिल का दूद बताया था एक महीने के बाद, वो मैं पी नहीं पा रहे थी, कि शरीर म अब दमाइयों के इतनी गर्मी थी, इतनी गर्मी थी कि मेरे को पीना मुश्किल होता था, गर्मी कर जाते थे, अभी मैं 15 दिन से पी रही हूं और मेरे को ठीक है, शरीर की गर्मी भी मेरे को कम हो गई है, अब मुझो कोई मैसूस नहीं होती जला, ना बेट में ना मेरी स्क में उस टाइम में तो बुरी तरे स्किन जलती थी, जैसे बहुत अच्छा, आपका ये एक्सपीरियंस लोगों के लिए बहुत प्रेड़ना देगा, बहुत-बहुत धन्यवाद, अपना नाम भी बताईए, और रेजिबंस, मेरा नाम शुशीला खटर है, कहां से हैं, मैं 85 से हम बहुत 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 धन्यवाद, थैंक्स